इस वीडियो में जो तीन ऐप्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, शायद आपको काफ़ी पसंद आने वाले हैं। जैसे मैंने यहाँ पर चार्जिंग को प्लग इन किया, आप देखिए मेरे को काफ़ी डिफरेंट सा चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिल रहा है। It looks amazing, it actually looks amazing. एक बार फिर से मैं आपको यहाँ पर इसी चार्जिंग एनिमेशन को अप्लाई करके दिखाता हूँ। जैसे मैं इसको प्लग इन करूँगा अपने डिवाइस में, चार्जिंग स्टार्ट होगी and this is the charging animation. देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। और अगर आपको इस तरह के चार्जिंग एनिमेशन अपने डिवाइस में अप्लाई करने हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं पिकाशो ऐप को गूगल प्ले स्टोर से बिल्कुल फ्री में। अगर मैं ट्राई करूँ इस चार्जिंग एनिमेशन को जो इस टाइम में देखने, देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है एक्चुअली में, तो आप बस यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे, कुछ आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, सेट नाउ पे क्लिक कीजिए एंड डन। अभी मैं क्या करूँगा, एक बार फिर से यहाँ पर चार्जर को पुट करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से चीज़ें यहाँ पर काम करती हैं। जैसे आप चार्जिंग को पुट करेंगे चीज़ स्टार्ट हो जाएगी। अगर मैं यहाँ पर इसको पुट करता हूँ, एक बार के लिए अपने जो स्विच को भी ऑन करना पड़ेगा ऑफकोर्स, तभी ये चीज़ काम करेगी। तो जैसे मैं वहाँ पर इसे प्लग इन करूँगा and like this one, it is looking amazing. और ये सब चीज़ें बिना रूट के और बिल्कुल फ्री में आप इसे अपने किसी भी डिवाइस में इंस्टॉल एंड यूज़ कर सकते हैं। लुक्स अमेजिंग। और जैसे कि मैंने आपको बताया ये पिकाशो ऐप है, गूगल प्ले स्टोर से आप बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत अच्छे चार्जिंग एनिमेशंस देखने को मिलते हैं। One thing keep in mind, कुछ एड्स इसमें आपको देखने को मिल सकती हैं, but of course that's completely fine. और कुछ चीज़ें यहाँ पर पेड हैं, लेकिन जो फ्री वाले यहाँ पर आपको चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिलते हैं, देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। हम बढ़ते हैं इसके सेकंड Android ऐप की तरफ, जिसका नेम है मेट्रो म्यूजिक। अगर आप गूगल प्ले स्टोर पे आपने एक कुछ टाइम पहले एक ऐप इंस्टॉल करा हुआ, retro music was one of my favourite ones, तो एक अल्टरनेटिव तो नहीं बोलूँगा, लेकिन वही एक ओपन सोर्स ऐप जिसका नेम अभी चेंज हो गया, मेट्रो म्यूजिक हो चुका है। एक ओपन सोर्स म्यूजिक प्लेयर है, बहुत अच्छे ऑप्शंस के साथ ये आपको देखने को मिलता है। इसमें आपको बहुत अच्छे features तो देखने को मिलेंगे। इसमें आपको स्लीप टाइमर का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही यूज़फुल फीचर है एक म्यूज़िक प्लेयर के लिए, वो इसमें ऑलरेडी अवेलेबल है। इसके बाद लिरिक्स का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको ऑलरेडी पता होगा। और अगर हम इसके features की बात करेंगे, बहुत अच्छे हैं। मटीरियल यू थीमिंग इसमें आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। ओपन सोर्स ऐप है, कोई ऐड देखने को नहीं मिलती है, इट्स फ्री एंड बहुत अच्छी चॉइस है। अगर आप अपने डिवाइस में म्यूज़िक को डाउनलोड करके प्ले करते हैं, सुनते हैं, तो ये आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। इक्वलाइज़र इसमें प्री इंस्टॉल्ड और इसमें जो ड्राइव मोड देखने को मिलता है ना, दिस इज़ अमेजिंग. ये स्पॉटिफाई में देखने को मिलता है मुझे और उसके बाद मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ इसमें, तो it is looking quite amazing. अगर इसके कुछ features की बात करेंगे तो जैसे कि मैंने आपको बताया, मटीरियल यू थीमिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। इनबिल्ट आपको इसमें फॉन्ट्स देखने को मिल जाएंगे, आपके पास इनबिल्ट थीमिंग के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर आप इसकी नाउ प्लेइंग स्क्रीन को कस्टमाइज़ करना चाहते हैं, वॉल्यूम कंट्रोल्स, ये एक बड़ा अच्छा ऑप्शन है। अगर मैंने इसे इनेबल करा तो आप देखिए बॉटम पे मुझे वॉल्यूम कंट्रोल्स भी देखने को मिल रहे हैं, यानी कि आप इसकी जो नाउ प्लेइंग यूआई है उसे भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। लुक्स अमेजिंग। इसका भी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। हम बढ़ते हैं इस लिस्ट के last but not the least app की तरफ, जिसका नाम है स्क्रीनशॉट टाइल। ये क्या है, अब इसके नेम से वैसे जान गए होंगे। अगर आप इसे एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स में चलने के बाद इस परमिशन को ग्रांट करेंगे तो ये आपके नोटिफिकेशन पैनल में आपको एक टाइल देखने को मिलेगी रिगार्डिंग स्क्रीनशॉट। अगर मैं चलूँ यहाँ पर तो आप देखिए स्क्रीनशॉट टाइल मुझे देखने को मिल रही है। इस पर जब मैं क्लिक करूँगा लाइक दिस वन, तो स्क्रीनशॉट क्लिक हो जाएगा और ये चीज़ें बिना रूट के।
आपके जो कीज़ हैं वो ब्रोक ब्रोकन हैं या कुछ भी रीज़न हो सकता है आप कीज़ से स्क्रीनशॉट क्लिक नहीं करना चाहते, और बाय एनी चांस जो थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट है यहाँ वो आपके डिवाइस में अवेलेबल नहीं है या फिर आप यूज़ नहीं करना चाहते, कुछ भी रीज़न हो सकता है, लेकिन ये बहुत अच्छा ऐप है, ट्राई आउट करिए। ये भी आपको गूगल प्ले स्टोर पर देखने को शायद नहीं मिलेगा, लेकिन एक अच्छा ऐप है, ओपन सोर्स ऐप है, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जाके ज़रूर चेकआउट कीजिए। तो ये सब ऐप्स थे, मुझे उम्मीद है ये ऐप्स आपको अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। I will see the next one, good bye.